जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि मां जगदम्बा की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का हमारा विषय रहने वाला है वृषभ राशि को लेके। वृष राशि का फल 2023 जनवरी का महीना आपके लिए कैसा जाने वाला है, क्या स्वास्थ्य की स्थितियां रहने वाली हैं, धन की स्थिति क्या रहने वाली है, कार्य की स्थिति क्या रहने वाली है और लाभ की स्थिति क्या रहने वाली है, विद्यार्थियों का जीवन कैसा जाने वाला है। तो आज का हमारा ये विषय रहने वाला है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर स्वागत करता हूं। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि और भी अद्भुत सुंदर जानकारियां हम आप तक पहुंचा पाए। चलिए दोस्तों, विषय पर आगे बढ़ते हैं। स्वास्थ्य मिला जुला रहने वाला है। राहु और चंद्रमा का द्वादश भाव में होना और मंगल का लगन में वक्री रहना, ये स्थिति अभी स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ी सी कमजोर है, परंतु ज्यादा भी कमजोर नहीं है। हल्का फुल्का उपचार लेने से आपके शरीर में आने वाली छोटी मोटी समस्याएं दूर हो जाएंगी, परंतु ड्राइविंग के मामले में थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। लापरवाही से वाहन न चलाएं क्योंकि चोट फेट बनने के, लगने के भी संयोग नजर आ रहे हैं, तो इसलिए रात्रि के समय में विशेषकर सावधानी रखें। नियंत्रण में ही वाहन को चलाने का प्रयास कीजिए, तो यहां पर भी यह भी समस्या आपकी टल सकती है आपके अच्छे प्रयास से। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विद्यार्थियों के लिए ये महीना बहुत ही शुभ रहने वाला है। छोटा सा प्रयास बड़ा अद्भुत फल देने वाला है। थोड़ी सी मेहनत, रिजल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। पढ़ाई में मन लगेगा और बड़े से बड़े आपका एग्जाम को यदि आप बार बार उसमें रह जाते थे तो इस महीने में आपको परिणाम अच्छा मिल सकता है, परंतु मेहनत के बाद, बिना मेहनत के कुछ भी नहीं। इसके बाद दोस्तों, माता का स्वास्थ्य, पारिवारिक स्थितियों को देखा जाए तो सबका सहयोग मिलने वाला है, भाई बहनों मित्रों का अच्छा सहयोग मिलने वाला है। माता का स्वास्थ्य थोड़ा सा कमजोर रह सकता है, उपचार कीजिएगा तो उसमें भी आपको लाभ जरूर मिलेगा। पत्नी के स्थान को देखा जाए तो यहां पर जो है पत्नी का स्वास्थ्य भी थोड़ा सा कमजोर रह सकता है, क्योंकि मंगल का लगन में होना, सातवीं दृष्टि से सातवें भाव को देखना, तो यहां पर थोड़ा सा जो है परेशानी का कारण हो सकता है। उपचार कीजिएगा, सफलता जरूर मिलेगी। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, शत्रुओं की तरफ देखा जाए तो छठे भाव में केतु है। शत्रु उभर उभर कर सामने आएंगे और आपसे लड़ने का प्रयास करेंगे, आपसे झगड़ने का प्रयास करेंगे, पर आपका शांत स्वभाव आपको बड़ी जीत दिला सकता है, क्योंकि इस महीने में यदि आप कोर्ट कचहरी के मामलों में पड़ जाते हैं तो निश्चित ही आप फंसने वाले हैं। तो दोस्तों, शत्रुओं से भिड़ने का प्रयास मत कीजिएगा, वक्त पर छोड़ दीजिएगा, वक्त उनको जवाब जरूर देगा। और भगवान से प्रार्थना कीजिएगा कि मेरे मालिक सबको सत बुद्धि दे। तो इसी के साथ दोस्तों आप शत्रुओं को भी हरा सकते हैं, परंतु आएंगे अद्भुत संख्या में, तो इसलिए साइलेंट स्थिति में रहिएगा।
और अपने मेहनत पर लगन के साथ आगे बढ़ेगा तो शत्रु पक्ष भी आपको कोई ज्यादा बड़ी परेशानी नहीं दे पाएगा। इसके अलावा दोस्तों व्यवसाय को देखा जाए तो आपके दसवें भाव में 17 जनवरी को शनि देव जी आने वाले हैं और 22 जनवरी को शुक्र यहां पर शनि के साथ बड़ा ही अद्भुत संयोग बनाने वाले हैं, आपकी तरक्की में चार चांद लगाने वाले हैं, आपके व्यवसाय को बड़ा ही अद्भुत बनाने वाले हैं। यदि आप जॉब कर रहे हैं तो उसमें आपके प्रमोशन के योग बनते हैं और यदि आपकी जॉब नहीं है तो 17 जनवरी के बाद सुंदर सी जॉब मिलने का संयोग भी आपका नजर आ रहा है। व्यवसाय में आपको बड़ा ही अद्भुत संयोग बनने वाला है आपका। यदि आप व्यापार में अटकलों से, परेशानियों से परेशान हैं तो बस कुछ ही दिनों की बात है, उसके बाद ये स्थान आपका बड़ा ही अद्भुत होने वाला है। और इसी के माध्यम से यदि आपके पास घर नहीं है तो आपका घर भी बनेगा, क्योंकि ढाई साल के लिए शनिदेव जी आपके स्थान में मौजूद रहने वाले हैं। जितनी परीक्षाएं शनिदेव ने ली है आपकी, उन सभी परीक्षाओं का फल स्वरूप आपको बड़े ही सुंदर तरीके से देने वाले हैं, आपकी हर एक इच्छा को पूर्ण करने वाले हैं। बस छोटी-छोटी सावधानियों के साथ, आप छोटे-छोटे निवारणों के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। द्वेष ईर्ष्या को त्याग देंगे, ये बड़े सुंदर उपाय हैं। किसी से आप ईर्ष्या नहीं करेंगे, क्रोध नहीं करेंगे और गलत चीजों का सेवन नहीं करेंगे तो शनि आपकी तमाम इच्छाओं को पूरा करने वाले हैं, चाहे वो बिजनेस से संबंधित है, चाहे वो जॉब से संबंधित है, चाहे वो आपकी व्यापार से संबंधित है। भले ही आपके वो वैवाहिक जीवन से कुछ ऐसे हैं जिनकी शादी नहीं हुई है, शादी के लिए प्रयास कर रहे हैं, पर उनके जो प्रयास है वो सफल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर शनि का बैठना आपके लिए बड़ा ही अद्भुत परिणाम फलस्वरूप आपके लिए होने वाले हैं। आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ने वाली है, समाज में आपकी इज्जत बढ़ने वाली है। जहां समाज ने आपको पूछना बंद कर दिया था, अब आप क्या पूछना शुरू हो जाएगा। आपको आगे लेकर लोग चलना पसंद करेंगे, आपकी हाँ में हाँ मिलाने का लोग प्रयास करेंगे, परंतु बस थोड़ा सा नियमों का पालन कीजिएगा। आप ईर्ष्या द्वेष भाव को त्याग दीजिएगा, क्योंकि अब आपके दिन अच्छे आने वाले हैं। अच्छे दिन का बड़ा सुना है आप लोगों ने, पर अब आपके लिए बहुत कुछ अच्छा होने वाला है, क्योंकि शनि की तीसरी दृष्टि द्वादश भाव पे और दोस्तों पांचवी दृष्टि आपके द्वितीय भाव पर पड़ने वाली है और सातवीं दृष्टि आपके व्यवसाय पर। एक तरफ बैठे हैं, दूसरी तरफ अद्भुत शुक्र के साथ बैठकर बड़ा सुंदर योग आपके लिए बना रहे हैं, जिसको राजमान सुख का भी दर्जा दिया गया है। परंतु गलत न करें, किसी की निंदा न करें, अच्छा करता रह-, अच्छे करते रहिएगा। ढाई साल के लिए तो विशेषकर आप इन चीजों का ध्यान रखिएगा और फिर आपके लिए गुरु का प्रभाव भी अच्छा होने वाला है।
अप्रैल में गुरु भी आपके द्वादश भाव में आ जाएँगे, तो ये भी आपके लिए बड़ा अद्भुत संयोग होने वाला है। तो दोस्तों वृषभ राशि के लिए देखा जाए तो 2023 का ये जनवरी का महीना बहुत ही शुभ है और शुरुआत बहुत अच्छी है। तो इस साल का 2023 का अंत भी बहुत अच्छा रहने वाला है। मध्यम मध्यम गति से हम आपके समक्ष आपका फरवरी मार्च आप इन महीनों के राशिफल आप लोगों के समक्ष लेके आते रहिएंगे। आपको सुंदर सहयोग योग प्राप्त होने जा रहे हैं, तो ईश्वर की शरण में रहिएगा और जरूरतमंदों की सेवा जरूर कीजिएगा। अब कुछ छोटे-छोटे उपाय बता देते हैं जिनका शनि अनुकूल नहीं है, कैसे शनि देव जी को अनुकूल बनाएं। अपने वजन के बराबर गेहूं और गुड़ को लेकर गौशाला में आप शनिवार के दिन गायों को अर्पण करने का प्रयास कीजिएगा। वजन के बराबर गुड़ और गेहूं। यदि आपके जीवन में कोई बड़ी से बड़ी भी परेशानी चल रही है तो वो भी शनि देव जी अपनी कृपा से छूमंतर आपकी समस्या को कर देंगे। पर आस्था और श्रद्धा के साथ आप इस उपाय को कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों शनिवार के दिन यदि आप मजदूरों को, जो गरीब लेवल के लोग होते हैं, उनकी आप मदद करते हैं, उनको भोजन खिलाते हैं या आप उनको दूध अर्पण करते हैं, तो भी शनिदेव जी आपको बड़ा अद्भुत और सुंदर फल देने वाले हैं। ब्लैक रंग के कुत्ते को यदि आप शनिवार के दिन दूध और पानी का मिक्स करके, क्योंकि कुत्ते को जो है दूध हजम नहीं होता है, इसलिए प्योर दूध कुत्ते को न पिलाएं, उसमें थोड़ा सा जो है जल मिलाकर तब आप ब्लैक रंग के कुत्ते को अर्पण, वैसे तो सभी को दीजिएगा क्योंकि शनिदेव जी आपके ऊपर बड़ी असीम कृपा करने वाले हैं, तो सभी कुत्तों के ऊपर ब्लैक रंग के डॉग पर विशेष ध्यान रखिएगा, तो बड़ा अद्भुत सुंदर फल आपको प्राप्त होगा। माता की सेवा कीजिएगा क्योंकि शनि को माँ की सेवा करना बहुत ही प्रिय लगता है। ऐसे इंसान का शनिदेव जी बड़ा साथ देते हैं और उसके साथ हर वक्त अपनी कृपा बना कर रखते हैं। जो अपनी माँ की सेवा करता है, अगर माँ की एक दिन प्रतिदिन पर, परिक्रमा की जाए तो बड़ा सुंदर संयोग हो सकता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर किसी नए विषय के साथ आप लोगों के समक्ष आएंगे। तब तक के लिए जय गौ माता की, जय भारत माता की। जरूरतमंदों की मदद कीजिएगा, गाय की सेवा कीजिएगा, कुत्ते को रोटी डालिएगा और शत्रु को भी क्षमा करने का सामर्थ्य आप अपने हृदय में रखिएगा, फिर देखिएगा अद्भुत ईश्वर की कृपा आपको जरूर प्राप्त होगी। जय गौ माता की, जय भारत माता।